दोस्तों, अगर आप Airtel Payment Bank का यूपीआई यूज़ कर रहे हो और उसके अंदर आपको एक दूसरा Bank Account भी ऐड करना है तो वो कैसे करना है यही बताऊंगा आज के इस वीडियो में। चैनल पर अगर आप नए हो सब्सक्राइब जरूर कर देना। वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आपको Airtel Thanks application open कर लेना है, जिसमें हम Airtel Payment Bank use करते हैं। अब जैसे ही application ओपन हो जाएगा, कुछ इस तरीके का इंटरफेस होता है। हमें अभी फिलहाल के लिए जाना है यहाँ पे पे ऑप्शन के अंदर, क्योंकि यूपीआई के लिए हमें एक और दूसरा Bank Account इसके अंदर ऐड करना है। पे ऑप्शन पे जाने के बाद यहाँ पे आपको आपके कुछ ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे कि सबसे ऊपर आपको आपका UPI ID देखने मिल जाएगा, फिर ट्रांसफर रिलेटेड या बैंकिंग रिलेटेड कुछ ऑप्शंस जो है हमें यहाँ पे देखने मिल जाते हैं, और नीचे रिचार्ज बिल का ऑप्शन मिल जाता है। अब यहाँ पे दूसरा Bank Account Add करना है तो उसके लिए आपको जहाँ पे आपका UPI ID visible हो रहा है उसके सामने सेटिंग का ऑप्शन है, उस पर टैप कीजिए और नेक्स्ट पेज पे आपको चले जाना है। यहाँ पे एक बार फिर से आप आपके you know UPI ID के कुछ डिटेल्स चेकआउट कर सकते हो, जो भी आपका यूपीआई मैंडेट होगा वो आप यहाँ पे देख पाओगे। अब यहाँ पे प्राइमरी अकाउंट आप नीचे देख सकते हो, मैं आ, मेरा जो Airtel Payment Bank का ही अकाउंट है वो ही जो है मैं यहाँ पे यूपीआई के लिए यूज़ कर रहा हूँ। अब यहाँ पे दूसरा अकाउंट अगर आपको ऐड करना है तो आपको थोड़ा सा नीचे जाना है। तो दोस्तों नीचे जाने के बाद ऐड अनदर Bank Account का ऑप्शन मिल जाता है, सिलेक्ट कर लीजिए। दूसरे पेज पे यहाँ पे आपको बैंक सिलेक्ट करना है जिसमें आपका अकाउंट है। कुछ पॉपुलर बैंक्स यहाँ पे दिए गए हैं, अगर इसमें आपका बैंक आपको विजिबल नहीं हो रहा है तो आप नीचे सर्च भी कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं इंडसइंड का एक अकाउंट ऐड करूंगा तो सर्च कर लेता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इंडसइंड बैंक दिखा रहा है तो मैं सर्च कर लूँगा। अब यहाँ पे जो आपका रजिस्टर्ड नंबर है उससे वो ऑटोमेटिकली वेरीफाई कर लेगा Bank Account. अब यहाँ पे एक बैंक ऐड है, अगर मैं नीचे जाता हूँ तो आप देख सकते हो दूसरा Bank Account भी यहाँ पे हमने सक्सेसफुली ऐड कर दिया है, जबकि पहले सिर्फ Airtel Payment Bank था। तो जो वेरिफिकेशन का प्रोसेस है वो काफ़ी ज़्यादा सिंपल रहता है। जैसे बताया, रजिस्टर्ड जो नंबर होगा वो जो है अपने आप वेरिफिकेशन कर लेगा और आपको कोई एडिशनल स्टेप करने की ज़रूरत नहीं है। आपका जो दूसरा अकाउंट है वो डायरेक्टली यहाँ पे ऐड हो जाएगा। अब एक चीज़ आप यहाँ पे कर सकते हो कि प्राइमरी अकाउंट आप चेंज कर पाओगे। अब यहाँ पे Airtel Payment Bank जो है मेरा प्राइमरी अकाउंट है, लेकिन अब मैं चाहता हूँ कि दूसरा Bank Account मेरा प्राइमरी अकाउंट हो, तो यहाँ पे तीन डॉट पे मैं टैप करूँगा और यहाँ पे मेक अकाउंट प्राइमरी कर दूंगा। तो सिंपल स्टेप्स है दोस्तों, सिंपल प्रोसेस है जिसकी मदद से आप कोई भी दूसरा bank account Airtel Payments Bank के अंदर ऐड कर सकते हो यूपीआई के लिए। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है दोस्तों, हेल्पफुल लगा है तो लाइक और सब्सक्राइब दोनों कर देना। बाकी मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।